स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बेहतरीन क्वालिटी के ETF फंड के बारे में, जिसके अंदर आप एक बार चार हज़ार रुपये निवेश करके अपने लिए भविष्य में यानी लॉन्ग टर्म में एक करोड़ चार लाख रुपए का एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने भविष्य के लिए अभी प्लानिंग कर रहे हैं और आप कोई ऐसी स्कीम की तलाश में हैं जहां पर आप सिर्फ थोड़े से पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप इस ETF फंड के बारे में जानकर इसमें निवेश करके एक बढ़िया फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ETF के बारे में नहीं पता है तो हम आपको पहले थोड़ा सा ETF के बारे में बता देते हैं। दोस्तों ETF होता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। इसमें आप बिल्कुल Mutual Funds की तरह निवेश कर सकते हैं, लेकिन इसमें बेनिफिट ये ज़्यादा होता है कि यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा मिलती है। यहाँ पर आप अपनी मर्जी के हिसाब से इसके अंदर एक साथ चार हज़ार रुपये ना निवेश करके थोड़े थोड़े पैसे यानी दो हज़ार, दो सौ, चार सौ या पाँच सौ रुपये थोड़े थोड़े निवेश करके भी चार हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं या इससे ज़्यादा भी आप निवेश कर सकते हैं। तो इसके अंदर ये बाउंड नहीं होता है। जैसे कि आप एसआईपी शुरू करते हैं Mutual Funds के अंदर और आपको हर महीने एक एसआईपी देनी होती है, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है। इसमें आप अपनी मर्जी के हिसाब से जब चाहें निवेश कर सकते हैं और जब चाहें उस निवेश को भी यहाँ से निकाल सकते हैं। यही वजह है कि यहाँ पर भी एक पोर्टफोलियो के तहत निवेश करके आप Mutual Funds के मुकाबले भी अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं इस ETF फंड के बारे में, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि चार हज़ार रुपये निवेश करके आप कैसे इसके अंदर एक करोड़ रुपए का फंड बना सकते हैं। दोस्तों जिस ETF scheme के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर हम उसके एक साल के रिटर्न की बात करें तो स्कीम ने 9.64% का रिटर्न दिया है। तीन साल की बात करें तो स्कीम का रिटर्न एक सौ इक्कीस पॉइंट इक्यावन परसेंट का है। पाँच साल की बात की जाए तो स्कीम ने एक सौ अठहत्तर परसेंट का रिटर्न दिया है। दोस्तों जैसे कि हमने आपको बताया, ये एक ETF फंड है और नाम है इसका मोतीलाल ओसवाल नैस्डैक हंड्रेड ETF। यानी कि दोस्तों इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर यूएस के अंदर निवेश किया गया है। अब बात आती है कि इसके अंदर आपको निवेश कैसे करना है। तो दोस्तों इस ETF के अंदर भी आप लमसम में एक साथ चार हज़ार रुपये निवेश कर सकते हैं या फिर एक एक हज़ार करके भी चार हज़ार निवेश कर सकते हैं या फिर आप चार हज़ार रुपये से ज़्यादा भी निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर इस स्कीम के एयूएम की यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट की, तो यह है पाँच हज़ार सात सौ चौरासी करोड़ रुपए का, यानी कि इतने पैसे लोगों ने इस ETF के अंदर निवेश किए हुए हैं। बात की जाए नंबर ऑफ स्टॉक की, तो दोस्तों एक सौ एक स्टॉक हैं जिनके अंदर ये सारा का सारा पैसा निवेश किया गया है। अगर बात की जाए पीई रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग की, तो ये भी बढ़िया है thirty six point seven one का, और पीबी रेशियो काफ़ी शानदार है एट पॉइंट नाइन जीरो का। बात की जाए एक्सपेंस रेशियो की, तो ये भी बहुत कम है ज़ीरो पॉइंट फाइव एट परसेंट का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो किसी भी ETF का एक खर्चा होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये काटने के बाद जो करंट ETF का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट की, तो इस फंड को मैनेज कर रहे हैं अंकुश सूद 2011 से। अगर बात की जाए ETF कोड की, तो ये है एम ओ एन हंड्रेड। दोस्तों ये तो बात हुई स्कीम की। इसका जो अभी तक का रिटर्न है पाँच साल का वो है एक सौ परसेंट का। लेकिन दोस्तों ये स्कीम आने वाले टाइम में अगर एनुअली आपको सिर्फ तीस परसेंट का भी रिटर्न दे देती है और इसके अंदर आप एक बार चार हज़ार रुपये निवेश करते हैं तो कैसे आप एक करोड़ रुपये का बड़ा फंड बना सकते हैं। चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों यह है हमारे पास एक ETF का लमसम कैलकुलेटर। इस स्कीम के अंदर अगर आप एक बार चार हज़ार रुपये निवेश करते हैं और ये स्कीम आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है थर्टी परसेंट का। इस पैसे को अगर आप सिर्फ एक साल के लिए निवेश करते हैं तो एक साल के अंदर आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो एक हज़ार दो सौ रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर एक साल के बाद आपको पाँच हज़ार दो सौ रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर तीन साल के लिए निवेश करते हैं तो इस पर आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो चार हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको आठ हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर छः साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो पंद्रह हज़ार तीन सौ सात रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको उन्नीस हज़ार तीन सौ सात रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर नौ साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो अड़तीस हज़ार चार सौ सोलह रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको बयालीस हज़ार चार सौ आठ रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर बारह साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो नवासी हज़ार एक सौ बानवे रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको तिरानवे हज़ार एक सौ बानवे रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर पंद्रह साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो दो लाख सात सौ चवालीस रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको दो लाख चार हज़ार सात सौ चवालीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर अट्ठारह साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो चार लाख पैंतालीस हज़ार आठ सौ बाईस रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको चार लाख उनचास हज़ार आठ सौ बाईस रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 21 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो नौ लाख चौरासी हज़ार दो सौ अट्ठावन रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको नौ लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ अट्ठावन रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 24 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो इक्कीस लाख सड़सठ हज़ार दो सौ तीन रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको इक्कीस लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ तीन रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर 27 साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो सैंतालीस लाख छियासठ हज़ार एक सौ तैंतीस रुपये का होगा। चार हज़ार रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको सैंतालीस लाख सत्तर हज़ार एक सौ तैंतीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों अगर आप इस ETF फंड के अंदर इस पैसे को यानी चार हज़ार रुपये को तीस साल के लिए निवेश करते हैं तो तीस साल के अंदर आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो एक करोड़ चार लाख पिछहत्तर हज़ार नौ सौ तिरासी रुपये का होगा और जो चार हज़ार रुपये आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको तीस साल के बाद एक करोड़ चार लाख उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस रुपये मिलेंगे।
तो दोस्तों SCHEME काफ़ी बढ़िया है, जिसके अंदर आप एक बार चार हज़ार रुपये निवेश करके या फिर आप सौ दो सौ रुपये हर महीने निवेश करके चार हज़ार रुपये पूरा कंप्लीट करने के बाद भी तीस साल के अंदर एक बड़ा फंड बना सकते हैं। इससे आप अपने भविष्य की सारी ज़रूरतों को आराम से पूरा कर सकते हैं, चाहे से आपको घर बनाना हो, बच्चे की शादी करनी हो या फिर आपका कोई और लक्ष्य है जिसके लिए आप अभी से एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों वो सारे काम भी आप इस फंड से आराम से पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है या आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।